उत्रा खंड में कोरुना संकट के बीच अब लोग आक्सिजन के लिए तरस रहे हैं। इसकी कमी के कारण लोग दम तोड़ रहे हैं। लोग लंबी लाइने लगाकर अपनों के लिए सांसे तलाश रहे हैं। उक्सिजन की मांग हर दिन बढ़ रही है और इसकी पूर्ती के लिए सभी संसादन कम परते दिख रहे हैं। आज 2-4 घंटे में खतम हो जा रहा है। और उसको सर्वाइब करने में बड़ी मुश्किल है। अभी हम उसको सर्वाइब कर रही है वह लेड़ी और हम से लेंडर निकालके आए बिना ऑक्सिजन के वह बैट पर लेटी है। और उसका ऑक्सिजन 65-70 जा रहा है। फ्रोव मीटर का इंजा मैंने कि है फ्रोव मीटर जो 500 रुपर मिलता है यह मैंने 6000 का मार्केट से खरीदा है। इस्तिती है कि भारत वाले कोशिश तो कर रहे हैं पूरी सप्लाइब करने की लेकिन यहां पर भी नहीं हो पा रहा है। खाली सिलेंडर लेकर आ जो हम भड़ देंगे लिए कि सलेंडर कहीं भी एवलेबल नहीं है जब तून नमरों पर आता है कि हम साब को सलेंडर अवलेबल कराएंगे। फिराब वो परमोशन है उन नमरों का बाकि कोई भी फायदा नहीं है। पर कई बार उन्हें मायूसी का सामना करना पड़ रहा है दियादून में 15 चोटे बड़े ऑक्सिजन विक्रेता है जिनके पास करीब 6000 ऑक्सिजन सिलेंडर है ऑक्सिजन ट्रेडर्स का कहना है कि उनके पास ऑक्सिजन तो मौझूद है पर सिलेंडर की भारी किलत है लोग सिलेंडर ले जाकर वापस नहीं कर रहे हैं जिससे आगे आने वाले लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है दोगो हम तो सिलेंडर दे नहीं पा रहे हैं अब हमारे पास सिलेंडर नहीं है बिलकुल भी जितने भी हमने सिलेंडर पीछे 15-20 दिनों में दिये हैं उत सिलेंडरों की हमारे पास रिकवरी एक की भी नहीं आ रही है अगर जो मालों पूरे दिनमर में एक सिलेंडर आ रहा है तो 500 की डिमांड है हम किसको ने, किसको ना दे हैं बड़ी अशुविधा है यह तो भगवानी है कहां से किसको सिलंडर दिलारा कैसे दिलारा हम कुछ नहीं बड़ी मुश्किल है गैस हमारे ब्रवेलम है गैस जितने मरजी आदनी रिफिल करा सकता है पहले जिस्चीच की डिमांड नहीं थी आज भरपूर डिमांड है तो कहां से एक दम पहला हो लेगे एक दम तो कुछ भी नहीं हो सकता ला देबुमी इंसाइटर की खास डिपोर्ट